लीजिए सुनिए मुंशी प्रेमचंद के लिखे कथा संग्रह, मानसरोवर दो की कहानी, Naya Vivah. मेरी यानी समीर गोस्वामी की आवाज़ में। हमारी देह पुरानी है, लेकिन इसमें सदैव नया रक्त दौड़ता रहता है। नए रक्त के प्रवाह पर ही हमारे जीवन का आधार है। पृथ्वी की इस चिरंतन व्यवस्था में ये नयापन उसके एक एक अणु में एक एक कण में, तार में बसे हुए स्वरों की भांति गूंजता रहता है और ये सौ साल की बुढ़िया आज भी नवेली दुल्हन बनी हुई है। जब से लाला डंगामल ने नया विवाह किया है, उनका यौवन नए सिरे से जाग उठा है। जब पहली स्त्री जीवित थी, तब वे घर में बहुत कम रहते थे। प्रातः से दस ग्यारह बजे तक तो पूजा पाठ ही करते रहते थे। फिर भोजन करके दुकान चले जाते। वहाँ से एक बजे रात लौटते और थके मांदे सो जाते। यदि लीला कभी कहती, जरा और सवेरे आ जाया करो तो बिगड़ जाते और कहते, तुम्हारे लिए क्या दुकान छोड़ दूँ या रोज़गार बंद कर दूँ? ये वो जमाना नहीं है कि एक लोटा जल चढ़ाकर लक्ष्मी प्रसन्न कर ली जाए। आज उनकी चौखट पर माथा रगड़ना पड़ता है, तब भी उनका मुँह सीधा नहीं होता। लीला बेचारी चुप हो जाती। अभी छह महीने की बात है, लीला को ज्वर चढ़ा हुआ था। लालाजी दुकान जाने लगे। तब उसने डरते डरते कहा था, देखो, मेरा जी अच्छा नहीं है, जरा सवेरे आ जाना। डंगामल ने पगड़ी उतारकर खूंटी पर लटका दी और बोले, अगर मेरे रहने से तुम्हारा जी अच्छा हो जाए तो मैं दुकान न जाऊँ। लीला हताश होकर बोली, मैं दुकान जाने को तो नहीं मना करती, केवल जरा सवेरे आने को कहती हूँ। तो क्या मैं दुकान पर बैठा मौज किया करता हूँ? लीला इसका क्या जवाब देती? पति का स्नेहहीन व्यवहार उसके लिए कोई नई बात न थी। इधर कई साल से उसे इसका कठोर अनुभव हो रहा था कि उसकी घर में कद्र नहीं है। वो अक्सर इस समस्या पर विचार भी किया करती, पर अपना कोई अपराध वो न पाती। वो पति की सेवा पहले से कहीं ज़्यादा करती, उनके कार्यभार को हल्का करने की बराबर चेष्टा करती रहती, बराबर प्रसन्न चित्त रहती, कभी उनकी इच्छा के विरुद्ध कोई काम नहीं करती। अगर उसकी जवानी ढल चुकी थी तो इसमें उसका क्या अपराध था? किसकी जवानी सदैव स्थिर रहती है? अगर अब उसका स्वास्थ्य उतना अच्छा न था तो इसमें उसका क्या दोष? उसे बेकसूर क्यों दंड दिया जाता है? उचित तो ये था कि पच्चीस साल का साहचर्य अब एक गहरी मानसिक और आध्यात्मिक अनुरूपता का रूप धारण कर लेता।
जो दोष को भी गुण बना लेता है, जो पक्के फल की तरह ज़्यादा रसीला, ज़्यादा मीठा, ज़्यादा सुंदर हो जाता है। लेकिन लालाजी का वणिक हृदय हर एक पदार्थ को वाणिज्य की तराजू से तौलता था। बूढ़ी गाय जब न दूध दे सकती है, न बच्चे, तब उसके लिए गौशाला ही सबसे अच्छी जगह है। उनके विचार में लीला के लिए इतना ही काफ़ी था कि घर की मालकिन बनी रहे, आराम से खाए और पड़ी रहे। उसे अख्तियार है चाहे जितने जेवर बनवाए, चाहे जितना स्नान व पूजा करे, केवल उनसे दूर रहे। मानव प्रकृति की जटिलता का एक रहस्य ये था कि डंगामल जिस आनंद से लीला को वंचित रखना चाहते थे, जिसकी उसके लिए कोई जरूरत ही न समझते थे, खुद उसी के लिए सदैव प्रयत्न करते रहते थे। लीला चालीस वर्ष की होकर बूढ़ी समझ ली गई थी, किंतु वे पैंतालीस के होकर अभी जवान ही थे। जवानी के उन्माद और उल्लास से भरे हुए लीला से अब उन्हें एक तरह की अरुचि होती थी और वो दुखिया जब अपनी त्रुटियों का अनुभव करके प्रकृति के निर्दय आघातों से बचने के लिए रंग व रोगन की आड़ लेती, तब लालाजी उसके बूढ़े नखरों से और भी घृणा करने लगते। वे कहते, वाहरी तृष्णा, सात लड़कों की तो माँ हो गई, बाल खिचड़ी हो गए, चेहरा धुले हुए फलालेन की तरह सिकुड़ गया, मगर आपको अभी महावर, सिंदूर, मेहंदी और उपटन की हवस बाकी ही है। औरतों का स्वभाव भी कितना विचित्र है, न जाने क्यों बनाव सिंगार पर इतना जान देती हैं। पूछो अब तुम्हें और क्या चाहिए? क्यों नहीं मन को समझा लेती कि जवानी विदा हो गई और इन उपादानों से वो वापस नहीं बुलाई जा सकती। लेकिन वे खुद जवानी का स्वप्न देखते रहते थे। उनकी जवानी की तृष्णा अभी शांत न हुई थी। जाड़ों में रसों और पाकों का सेवन करते रहते थे। हफ़्ते में दो बार खिजाब लगाते और एक डॉक्टर से मंकी ग्लैंड के विषय में पत्र व्यवहार कर रहे थे। लीला ने उन्हें असमंजस में देखकर कातर स्वर में पूछा, कुछ बतला सकते हो कै बजे आओगे? लालाजी ने शांत भाव से पूछा, तुम्हारा जी आज कैसा है? लीला क्या जवाब दे? अगर कहती है कि बहुत खराब है तो शायद वे महाशय वहीं बैठ जाएँ और उसे जली कटी सुनाकर अपने दिल का बुखार निकालें। अगर कहती है कि अच्छी हूँ तो शायद निश्चिंत होकर दो बजे तक कहीं खबर लें। इस दुविधा में डरते डरते बोली, अब तक तो हल्की थी, लेकिन अब कुछ भारी हो रही है। तुम जाओ, दुकान पर लोग तुम्हारी राह देखते होंगे। हाँ, ईश्वर के लिए एक दो न बजा देना। लड़के सो जाते हैं, मुझे जरा भी अच्छा नहीं लगता, जी घबराता है। सेठ जी ने अपने स्वर में स्नेह की चाशनी देकर कहा, बारह बजे तक आज ज़रूर जाऊँगा। लीला का मुख धूमिल हो गया। उसने कहा, दस बजे तक नहीं आ सकते? साढ़े ग्यारह से पहले किसी तरह नहीं। नहीं, साढ़े दस। अच्छा ग्यारह बजे। लाला वादा करके चले गए, लेकिन दस बजे रात को एक मित्र ने मुजरा सुनने के लिए बुला भेजा। इस निमंत्रण को कैसे इनकार करते?
जब एक आदमी आपको खातिर से बुलाता है, तब ये कहाँ की भलमनसाहत है कि आप उसका निमंत्रण स्वीकार कर दें। लालाजी मुजरा सुनने चले गए, दो बजे लौटे। चुपके से आकर नौकर को जगाया और अपने कमरे में आकर लेट रहे। लीला उनकी राह देखती प्रतिक्षण विकल वेदना का अनुभव करती हुई न जाने कब सो गई थी। अंत को इस बीमारी ने अभागिन लीला की जान ही लेकर छोड़ा। लालाजी को उसके मरने का बड़ा दुख हुआ। मित्रों ने संवेदना के तार भेजे। एक दैनिक पत्र ने शोक प्रकट करते हुए लीला के मानसिक और धार्मिक सद्गुणों को खूब बढ़ाकर वर्णन किया। लालाजी ने इन सभी मित्रों को हार्दिक धन्यवाद दिया और लीला के नाम से बालिका विद्यालय में पाँच वजीफे प्रदान किए तथा मृतक भोज तो जितने समारोहों से किया गया, वो नगर के इतिहास में बहुत दिनों तक याद रहेगा। लेकिन एक महीना भी न गुजरने पाया था कि लालाजी के मित्रों ने चारा डालना शुरू कर दिया और उसका ये असर हुआ कि छह महीने की विधुरता के तप के बाद उन्होंने दूसरा विवाह कर लिया। आखिर बेचारे क्या करते? जीवन में एक सहचरी की आवश्यकता तो थी ही और इस उम्र में तो एक तरह से वो अनिवार्य हो गई थी। जब से नई पत्नी आई, लालाजी के जीवन में आश्चर्यजनक परिवर्तन हो गया। दुकान से अब उतना प्रेम नहीं था। लगातार हफ्तों न जाने में भी उनके कारोबार में कोई हर्ज नहीं होता था। जीवन के उपभोग की जो शक्ति दिन दिन क्षीण होती जाती थी, अब वो छींटे पाकर सजीव हो गई थी। सूखा पेड़ हरा हो गया था। उसमें नई नई कोपलें फूटने लगी थी। मोटर नई आ गई थी, कमरे नए फर्नीचर से सजा दिए गए थे, नौकरों की भी संख्या बढ़ गई थी। रेडियो आ पहुँचा था और प्रतिदिन नए नए उपहार आते रहते थे। लालाजी की बूढ़ी जवानी जवानों की जवानी से भी प्रखर हो गई थी। उसी तरह जैसे बिजली का प्रकाश चंद्रमा के प्रकाश से ज़्यादा स्वच्छ और मनोरंजक होता है। लालाजी को उनके मित्र इस रूपांतर पर बधाइयाँ देते। जब वे गर्व के साथ कहते, भाई, हम तो हमेशा जवान रहे और हमेशा जवान रहेंगे। बुढ़ापा यहाँ आए तो उसके मुँह में कालिख लगाकर गधों पर उल्टा सवार करा के शहर से निकाल दें। जवानी और बुढ़ापे को न जाने क्यों लोग अवस्था से संबद्ध कर देते हैं। जवानी का उम्र से उतना ही संबंध है जितना धर्म का आचार से, रुपए का ईमानदारी से, रूप का श्रृंगार से। आजकल के जवानों को आप जवान कहते हैं? उनके एक हज़ार जवानियों को अपने एक घंटे से भी न बदलूँगा। मालूम होता है उनकी ज़िंदगी में कोई उत्साह ही नहीं, कोई शौक नहीं। जीवन क्या है? गले में पड़ा हुआ एक ढोल है। यही शब्द घटा बढ़ाकर वे आशा के हृदय पटल पर अंकित करते रहते थे। उससे बराबर सिनेमा, थिएटर और दरिया की सैर के लिए आग्रह करते रहते। लेकिन आशा को न जाने क्यों इन बातों से जरा भी रुचि न थी। वो जाती तो थी, मगर बहुत टाल टूल करने के बाद। एक दिन लालाजी ने आकर कहा, चलो आज बजरे पर दरिया की सैर करें। वर्षा के दिन थे, दरिया चढ़ा हुआ था। मेघमालाएँ अंतर्राष्ट्रीय सेनाओं की भांति रंग बिरंगी वर्दियाँ पहने आकाश में कवायद कर रही थी। सड़क के लोग मलार और बारहमासे गाते चलते थे। बागों में झूले पड़ गए थे। आशा ने बेदिली से कहा, मेरा जी तो नहीं चाहता। लालाजी ने मृदु प्रेरणा के साथ कहा, तुम्हारा मन कैसा है जो आमोद प्रमोद की ओर आकर्षित नहीं होता? चलो जरा दरिया की सैर देखो। सच कहता हूँ, बजरे पर बड़ी बहार रहेगी। आप जाए, मुझे और कई काम करने हैं। काम करने को आदमी है, तुम क्यों काम करोगी? महाराज अच्छे सालन नहीं पकाता। आप खाने बैठेंगे तो यों ही उठ जाएँगे। आशा अपने अवकाश का बड़ा भाग लालाजी के लिए तरह तरह के भोजन पकाने में ही लगाती थी। उसने किसी से सुन रखा था कि एक विशेष अवस्था के बाद पुरुष के जीवन का सबसे बड़ा सुख रसना का स्वाद ही रह जाता है। लालाजी की आत्मा खिल उठी। उन्होंने सोचा कि आशा को उनसे कितना प्रेम है कि दरिया की सैर को उनकी सेवा के लिए छोड़ रही है। एक लीला थी कि मान न मान चलने को तैयार रहती थी। पीछा छुड़ाना पड़ता था, खामोखा सिर पर सवार हो जाती थी और सारा मजा किरकिरा कर देती थी। इसने भरे उलहने से बोले, तुम्हारा मन भी विचित्र है। अगर एक दिन सालन फीका ही रहा तो ऐसा क्या तूफ़ान आ जाएगा? तुम तो मुझे बिल्कुल निकम्मा बनाए देती हो। अगर तुम न चलोगी तो मैं भी न जाऊँगा। आशा ने जैसे गले से फंदा छुड़ाते हुए कहा, आप भी तो मुझे इधर उधर घुमा घुमा कर मेरा मिजाज बिगाड़ देते ये आदत पड़ जाएगी तो घर का धंधा कौन करेगा? मुझे घर के धंधे की रत्ती भर परवाह नहीं, बाल की नोक बराबर भी नहीं। मैं चाहता हूँ कि तुम्हारा मिजाज बिगड़े और तुम इस गृहस्थी की चक्की से दूर रहो। और तुम मुझे बार बार आप क्यों कहती हो? मैं चाहता हूँ तुम मुझे तुम कहो, तू कहो, गालियाँ दो, धौल जमाओ। तुम तो मुझे आप कहकर जैसे देवता के सिंहासन पर बैठा देती हो। मैं अपने घर में देवता नहीं, चंचल बालक बनना चाहता हूँ। आशा ने मुस्कुराने की चेष्टा करके कहा, भला मैं आपको तुम कहूँगी? तुम बराबर वालों को कहा जाता है कि बड़ों को? मुनीम ने एक लाख के घाटे की खबर सुनाई होती तो शायद लालाजी को इतना दुख न होता जितना आशा के इन कठोर शब्दों से हुआ। उनका सारा उत्साह, सारा उल्लास जैसे ठंडा पड़ गया। सिर पर बांकी रखी हुई फूलदार टोपी, गले में पड़ी हुई जोगी रंग की चुनी हुई रेशमी चादर, वो तंजीब का बेलदार कुर्ता जिसमें सोने के बटन लगे हुए थे, ये सारा ठाठ ऐसे उन्हें हास्यजनक जान पड़ने लगा जैसे वो सारा नशा किसी मंत्र से उतर गया हो। निराश होकर बोले तो तुम्हें चलना है या नहीं? मेरा जी नहीं चाहता। तो मैं भी न जाऊँ।
मैं आपको कब मना करती हूँ? फिर आप कहा। आशा ने जैसे भीतर से ज़ोर लगाकर कहा, तुम। और उसका मुखमंडल लज्जा से आरक्त हो गया। हाँ, इसी तरह तुम कहा करो। तो तुम नहीं चल रही हो? अगर मैं कहूँ तुम्हें चलना पड़ेगा, तब चलूँगी। आपकी आज्ञा मानना मेरा धर्म है। लालाजी आज्ञा न दे सके। आज्ञा और धर्म जैसे शब्द उनके कानों में चुभने से लगे। खिसियाए हुए बाहर को चल पड़े। उस वक्त आशा को उन पर दया आ गई। बोली तो कब तक लौटोगे? मैं नहीं जा रहा हूँ। अच्छा तो मैं भी चलती हूँ। जैसे कोई जिद्दी लड़का रोने के बाद अपनी इच्छित वस्तु पाकर उसे पैरों से ठुकरा देता है, उसी तरह लालाजी ने मुँह बनाकर कहा, तुम्हारा जी नहीं करता तो ना चलो, मैं आग्रह नहीं करता। आप नहीं, तुम बुरा मान जाओगे। आशा गई लेकिन उमंग से नहीं। जिस मामूली वेश में थी उसी तरह चल खड़ी हुई। ना कोई सजीली साड़ी, ना जड़ाऊ गहने, ना कोई सिंगार, जैसे कोई विधवा हो। ऐसी ही बातों पर लालाजी मन में झुंझला उठते थे। ब्याह किया था जीवन का आनंद उठाने के लिए, झिलमिलाते हुए दीपक में तेल डालकर उसे और चटक करने के लिए। अगर दीपक का प्रकाश तेज न हुआ तो तेल डालने से लाभ। न जाने इसका मन क्यों इतना शुष्क और नीरस है, जैसे कोई ऊसर का पेड़ हो। कितना ही पानी डालो उसमें हरी पत्तियों के दर्शन न होंगे। जड़ाऊ गहनों से भरी पेटरियाँ खुली हुई हैं, कहाँ कहाँ से मंगवाए, दिल्ली से, कलकत्ते से। कैसी कैसी बहुमूल्य साड़ियाँ रखी हुई हैं, एक नहीं सैकड़ों, पर केवल संदूक में कीड़ों का भोजन बनने के लिए। दरिद्र घर की लड़कियों में यही ऐब होता है। उनकी दृष्टि सदैव संकीर्ण रही है, न खा सके, न पहन सके, न दे सके। उन्हें तो खजाना भी मिल जाए तो यही सोचती रहेंगी कि खर्च कैसे करें। दरिया की सैर तो हुई, पर विशेष आनंद न आया। कई महीने तक आशा की मनोवृत्तियों को जगाने का असफल प्रयत्न करके लालाजी ने समझ लिया कि इसकी पैदाइश ही मुहर्रमी है, लेकिन फिर भी निराश न हुए। ऐसे व्यापार में एक बड़ी रकम लगाने के बाद वे उसमें अधिक से अधिक लाभ उठाने की वणिक प्रवृत्ति को कैसे त्याग देते। विनोद की नई नई योजनाएँ पैदा की जाती। ग्रामोफोन अगर बिगड़ गया है, गाता नहीं या साफ आवाज नहीं निकलती तो उसकी मरम्मत करानी पड़ेगी। उसे उठाकर रख देना तो मूर्खता है। इधर बूढ़ा महाराज एकाएक बीमार होकर घर चला गया था और उसकी जगह उसका सत्रह अठारह साल का जवान लड़का आ गया था। कुछ अजीब गंवार था, बिल्कुल झंगड़ उजड्ड, कोई बात ही न समझता था। जितने फुलके बनाता उतनी तरह के। हाँ, एक बात समान होती, सब बीच में मोटे होते, किनारे पतले। दाल कभी तो इतनी पतली जैसे चाय, कभी इतनी गाढ़ी जैसे दही। नमक कभी इतना कम कि बिल्कुल फीकी, कभी इतना तेज कि नींबू का शौकीन।
आशा मुँह हाथ धोकर चौके में पहुँच जाती और इस ढपोर शंख को भोजन पकाना सिखाती। एक दिन उसने कहा, तुम कितने नालायक आदमी हो जुगल। आखिर इतनी उम्र तक तुम घास खोदते रहे या भाड़ झोंकते रहे कि फुलके तक नहीं बना सकते? जुगल आँखों में आँसू भरकर कहता, बहू जी अभी मेरी उम्र ही क्या है? सत्रहवां ही तो पूरा हुआ है। आशा को उसकी बात पर हँसी आ गई। उसने कहा तो रोटियाँ पकाना क्या दस पांच साल में आता है? आप एक महीना सिखा दें बहू जी, फिर देखिए मैं आपको कैसे फुलके खिलाता हूँ कि जी खुश हो जाए। जिस दिन हमें फुलके बनाने आ जाएँगे, मैं आपसे कोई इनाम लूँगा। सालन तो मैं अब कुछ कुछ बनाने लगा हूँ। क्यों? आशा ने हौसला बढ़ाने वाली मुस्कुराहट के साथ कहा, सालन नहीं, वो बनाना आता है। अभी कल ही इतना नमक तेज था कि खाया न गया। मसाले में कचाहन आ रही थी। मैं जब सालन बना रहा था, तब आप यहाँ कब थी? अच्छा तो मैं जब यहाँ बैठी रहूँ, तब तुम्हारा सालन बढ़िया पकेगा। आप बैठी रहती हैं, तब मेरी अकल ठिकाने रहती है। आशा को जुगल की इन भोली भाली बातों पर खूब हँसी आ रही थी। हँसी को रोकना चाहती थी, पर वो इस तरह निकल पड़ती थी जैसे भरी बोतल उड़ेल दी गई हो। और मैं नहीं रहती तब? तब तो आपके कमरे के द्वार पर जा बैठता हूँ, वहाँ बैठकर अपनी तकदीर को रोता हूँ। आशा ने हँसी को रोककर पूछा, क्यों रोते हो? ये ना पूछिए बहू जी, आप इन बातों को नहीं समझेंगी। आशा ने उसके मुँह की ओर प्रश्न की आँखों से देखा। उसका आशय कुछ तो समझ गई, पर न समझने का बहाना किया। तुम्हारे दादाजी आ जाएँगे तब तुम चले जाओगे? और क्या करूँगा बहू जी? यहाँ कोई काम दिलवा दीजिएगा तो पड़ा रहूँगा। मुझे मोटर चलाना सिखवा दीजिए, आपको खूब सैर कराया करूँगा। नहीं नहीं बहू जी, आप हट जाइए, मैं पतीली उतार लूँगा। ऐसी अच्छी साड़ी है आपकी, कहीं कोई दाग पड़ जाए तो क्या हो? आशा पतीली उतार रही थी। जुगल ने उसके हाथ से संडसी ले लेनी चाहिए। दूर रहो, फूहड़ तो तुम हो ही, कहीं पतीली पांव पर गिरा ली तो महीनों झींकोगे। जुगल के मुख पर उदासी छा गई। आशा ने मुस्कुराकर पूछा, क्यों? मुँह क्यों लटक गया सरकार का? जुगल रुआंसा होकर बोला, आप मुझे डांट देती हैं बहू जी, तब मेरा दिल टूट जाता है। सरकार कितना ही घुड़के, मुझे बिल्कुल ही दुख नहीं होता। आपकी नज़र कड़ी देखकर मेरा खून सर्द हो जाता है। आशा ने दिलासा दिया, मैंने तुम्हें डांटा तो नहीं, केवल यही तो कहा कि कहीं पतीली तुम्हारे पांव पर गिर पड़े तो क्या हो। हाथ ही तो आपका भी है, कहीं आपके ही हाथ से छूट पड़े तो?
लाला डंगामल ने रसोई घर के द्वार पर आकर कहा, आशा, जरा यहाँ आना। देखो तुम्हारे लिए कितने सुंदर गमले लाया हूँ। तुम्हारे कमरे के सामने रखे जाएँगे। तुम यहाँ धुएँ धक्कड़ में क्यों हलाकान होती हो? इस लड़के से कह दो कि जल्दी महाराज को बुलाए, नहीं तो मैं कोई दूसरा आदमी रख लूँगा। महाराजों की कमी नहीं है। आखिर कब तक कोई रियायत करे? गधों को जरा भी तमीज नहीं आई। सुनता है जुगल, लिख दे आज अपने बाप को। चूल्हे पर तवा रखा हुआ था। आशा रोटियाँ बेलने में लगी थी। जुगल तवे के लिए रोटियों का इंतज़ार कर रहा था। ऐसी हालत में भला आशा कैसे गमले देखने जाती? उसने कहा, जुगल रोटियाँ टेढ़ी मेढ़ी बेल डालेगा। लालाजी ने कुछ चिढ़कर कहा, अगर रोटियाँ टेढ़ी मेढ़ी बेलेगा तो निकाल दिया जाएगा। आशा अनसुनी करके बोली, दस पाँच दिन में सीख जाएगा, निकालने की क्या ज़रूरत है? तुम आकर बतला दो गमले कहाँ रखे जाएँ। कहती तो हूँ, रोटियाँ बेलकर आई जाती हूँ। नहीं, मैं कहता हूँ तुम रोटियाँ मत बेलो। आप तो खामोखान जिद करते हैं। लालाजी सन्नाटे में आ गए। आशा ने कभी इतनी रुखाई से उन्हें जवाब न दिया था, और ये केवल रुखाई न थी, इसमें कटुता भी थी। लज्जित होकर चले गए। उन्हें ऐसा क्रोध आ रहा था कि इन गमलों को तोड़कर फेंक दें और सारे पौधों को चूल्हे में डाल दें। जुगल ने सहमे हुए स्वर में कहा, आप चली जाएँ बहू जी, सरकार बिगड़ जाएँगे। बको मत जल्दी जल्दी फुलके सेंको, नहीं तो निकाल दिए जाओगे। और आज मुझसे रुपए लेकर अपने लिए कपड़े बनवा लो। भिकमंगों की सी सूरत बनाए घूमते हो और बाल क्यों इतने बढ़ा रखे हैं? तुम्हें नाई भी नहीं जुड़ता। जुगल ने दूर की बात सोची, बोला, कपड़े बनवा लूँ तो दादा को हिसाब क्या दूँगा? अरे पागल, मैं हिसाब में नहीं देने कहती, मुझसे ले जाना। जुगल काहिलपन की हँसी हंसा, आप बनवाएँगी तो अच्छे कपड़े लूँगा, खद्दर के मलमल का कुर्ता, खद्दर की धोती, रेशमी चादर, अच्छा सा चप्पल। आशा ने मीठी मुस्कान से कहा, और अगर अपने दाम से बनवाने पड़े, तब कपड़े ही क्यों बनवाऊँगा? बड़े चालाक हो तुम। जुगल ने अपनी बुद्धिमत्ता का प्रदर्शन किया। आदमी अपने घर में सूखी रोटियाँ खाकर सो रहता है, लेकिन दावत में तो अच्छे अच्छे पकवान ही खाता है। वहाँ भी रूखी रोटियाँ मिले तो वो दावत में जाए ही नहीं। ये सब मैं नहीं जानती। एक गाढ़े का कुर्ता बनवा लो और एक टोपी ले लो। हजामत के लिए दो आने पैसे ऊपर से ले लो। जुगल ने मान करके कहा, रहने दीजिए, मैं नहीं लेता। अच्छे कपड़े पहनकर निकलूँगा, तब तो आपकी याद आवेगी। सड़ियल कपड़े पहनकर तो और जी चलेगा। तुम बड़े स्वार्थी हो, मुफ़्त के कपड़े लोगे और उसके साथ ही बढ़िया भी। जब यहाँ से जाने लगूं, तब आप मुझे अपना एक चित्र दीजिएगा। मेरा चित्र लेकर क्या करोगे? अपनी कोठरी में लगाऊँगा और नित्य देखा करूँगा। बस यही साड़ी पहनकर खिंचवाना जो कल पहनी थी, और मोतियों की माला भी हो।
मुझे नंगी नंगी सूरत अच्छी नहीं लगती। आपके पास तो बहुत गहने होंगे। आप पहनती क्यों नहीं? तो तुम्हें गहने बहुत अच्छे लगते हैं। बहुत। लालाजी ने फिर आकर जलते हुए मन से कहा, अभी तक तुम्हारी रोटियाँ नहीं पकी। जुगल, अगर कल से तूने अपने आप अच्छी रोटियाँ न पकाई तो मैं तुझे निकाल दूँगा। आशा ने तुरंत मुँह हाथ धोया और बड़े प्रसन्न मन से लालाजी के साथ गमले देखने चली। इस समय उसकी छवि में प्रफुल्लता का रोगन था। बातों में भी जैसे शक्कर घुली हुई थी। लालाजी का सारा खिसियानापन मिट गया। उसने गमलों को मुग्ध आँखों से देखा। उसने कहा, मैं इनमें से कोई गमला न जाने दूँगी। सब मेरे कमरे के सामने रखवाना। सब। कितने सुंदर पौधे हैं। वाह! इनके हिंदी नाम भी मुझे बतला देना। लालाजी ने छेड़ा, सब गमले लेकर क्या करोगी? दस पाँच पसंद कर लो, शेष मैं बाहर रखवा दूँगा। जी नहीं, मैं एक भी न छोड़ूँगी, सब यहीं रखे जाएँगे। बड़ी लालचिन हो तुम। लालचिन सही, मैं आपको एक भी न दूँगी। तो चार तो दे दो, इतनी मेहनत से लाया हूँ। जी नहीं, इनमें से एक भी न मिलेगा। दूसरे दिन आशा ने अपने को आभूषणों से खूब सजाया और फिरोजी साड़ी पहनकर निकली। तब लालाजी की आँखों में ज्योति आ गई। समझे, अवश्य ही अब उनके प्रेम का जादू कुछ कुछ चल रहा है। नहीं, उनके बार बार के आग्रह करने पर भी बार बार याचना करने पर भी उसने कोई आभूषण न पहना था। कभी कभी मोतियों का हार गले में डाल लेती थी, वो भी ऊपरी मन से। आज वो आभूषणों से अलंकृत होकर फूली नहीं समाती, इतराई जाती है। मानो कहती हो, देखो मैं कितनी सुंदर हूँ। पहले जो बंद कली थी, वो आज खिल गई थी। लालाजी पर घड़ों नशा चढ़ा हुआ था। वे चाहते थे उनके मित्र और बंधुवर्ग आकर इस सोने की रानी के दर्शनों से अपनी आँखें ठंडी करें। देखें कि वो कितनी सुखी, संतुष्ट और प्रसन्न है। जिन विद्रोहियों ने विवाह के समय तरह तरह की शंकाएँ की थी, वे आँखें खोलकर देखें कि डंगामल कितना सुखी है। विश्वास, अनुराग और अनुभव ने चमत्कार किया है। उन्होंने प्रस्ताव किया, चलो कहीं घूम आए, बड़ी मजेदार हवा चल रही है। आशा इस वक्त कैसे जा सकती थी? अभी उसे रसोई में जाना था। वहाँ से कहीं बारह एक बजे फुर्सत मिलेगी। फिर घर के दूसरे धंधे सिर पर सवार हो जाएँगे। सैर सपाटी के पीछे क्या घर चौपट कर दें? सेठ जी ने उसका हाथ पकड़ लिया और कहा, नहीं, आज मैं तुम्हें रसोई में न जाने दूँगा। महाराज की कि कुछ ना होगा तो आज उसकी शामत भी आ जाएगी। आशा के मुख से वो प्रफुल्लता जाती रही, मन भी उदास हो गया। एक सोफा पर लेटकर बोली, आज न जाने क्यों कलेजे में मीठा मीठा दर्द हो रहा है। ऐसा दर्द कभी नहीं होता था। सेठ जी घबरा उठे, ये दर्द कब से हो रहा है? हो तो रहा है रात से ही, लेकिन अभी कुछ कम हो गया था, अब फिर होने लगा है। रह रहकर जैसे चुभन हो जाती है।
सेठ जी एक बात सोचकर दिल ही दिल में फूल उठे। अब वे गोलियाँ रंग ला रही हैं। राजवैद्य जी ने कहा भी था कि जरा सोच समझकर इनका सेवन कीजिएगा। क्यों ना हो, खानदानी वैद्य हैं। इनके बाप बनारस के महाराज के चिकित्सक थे। पुराने और परीक्षित नुस्खे हैं इनके पास। उन्होंने कहा तो रात से ही ये दर्द हो रहा है? तुमने मुझसे कहा नहीं नहीं तो वैद्य जी से कोई दवा मंगवाता। मैंने समझा था आप ही आप अच्छा हो जाएगा, मगर अब बढ़ रहा है। कहाँ दर्द हो रहा है? जरा देखूँ। कुछ सूजन तो नहीं है? सेठ जी ने आशा के आंचल की तरफ़ हाथ बढ़ाया। आशा ने शर्माकर सिर झुका लिया। उसने कहा, ये तुम्हारी शरारत मुझे अच्छी नहीं लगती। मैं अपनी जान से मरती हूँ, तुम्हें हँसी सूझती है। जाकर कोई दवा ला दो। सेठ जी अपने पुंसत्व का ये डिप्लोमा पाकर उससे कहीं ज़्यादा प्रसन्न हुए जितना राय बहादुरी पाकर होते। इस विजय का डंका पीटे बिना उन्हें कैसे चैन आ सकता था? जो लोग उनके विवाह के विषय में द्वेषमय टिप्पणियाँ कर रहे थे, उन्हें नीचा दिखाने का कितना अच्छा अवसर हाथ आया है और इतनी जल्दी। पहले पंडित भोलानाथ के पास गए और भाग्य ठोक कर बोले, भाई मैं तो बड़ी विपत्ति में फंस गया। कल से उनके कलेजे में दर्द हो रहा है, कुछ बुद्धि काम नहीं करती। कहती हैं ऐसा दर्द कभी पहले नहीं हुआ था। भोलानाथ ने कुछ बहुत हमदर्दी न दिखाई। सेठ जी यहाँ से उठकर अपने दूसरे मित्र लाला फागमल के पास पहुँचे और उनसे भी लगभग इन्हीं शब्दों में ये शोक संवाद कहा। फागमल बड़ा शौदा था, मुस्कुराकर बोला, मुझे तो आपकी शरारत मालूम होती है। सेठ जी की बाँछें खिल गईं। उन्होंने कहा, मैं अपना दुख सुना रहा हूँ और तुम्हें दिल लगी सूझती है। जरा भी आदमियत तुम में नहीं है। मैं दिल लगी नहीं कर रहा हूँ, इसमें दिल लगी की क्या बात है? वे हैं कमसिन कोमलांगी, आप ठहरे पुराने लठैत, दंगल के पहलवान। बस अगर ये बात न निकले तो मूछे मुड़ा लूँ। सेठ जी की आँखें जगमगा उठी, मन में यौवन की भावना प्रबल हो उठी और उसके साथ ही मुख पर भी यौवन की झलक आ गई। छाती जैसे कुछ फैल गई। चलते समय उनके पग कुछ अधिक मजबूती से ज़मीन पर पड़ने लगे और सिर की टोपी भी न जाने कैसे बांकी हो गई। आकृति से बांकेपन की शान बरसने लगी। जुगल ने आशा को सिर से पाँव तक जगमगाते देखकर कहा, बस बहू जी, आप इसी तरह पहने ओढ़े रहा करें। आज मैं आपको चूल्हे के पास न आने दूँगा। आशा ने नयन बाण चलाकर कहा, क्यों? आज ये नया हुक्म क्यों? पहले तो तुमने कभी नहीं मना किया। आज की बात दूसरी है। जरा सुनो क्या बात है। मैं डरता हूँ आप कहीं नाराज़ ना हो जाएँ। नहीं नहीं, कहो मैं नाराज़ ना होंगी।
आज आप बहुत सुंदर लग रही हैं। लाला डंगामल ने असंख्य बार आशा के रूप और यौवन की प्रशंसा की थी, मगर उनकी प्रशंसा में उन्हें बनावट की गंध आती थी। वो शब्द उनके मुख से निकलकर कुछ ऐसे लगते थे जैसे कोई पंगु दौड़ने की चेष्टा कर रहा हो। जुगल के इन सीधे शब्दों में एक उन्माद था, नशा था, एक चोट थी। आशा की सारी देह प्रकंपित हो गई। तुम मुझे नज़र लगा दोगे जुगल, इस तरह क्यों घूरते हो? जब यहाँ से चला जाऊँगा तब आपकी बहुत याद आएगी। रसोई पकाकर तुम सारे दिन क्या किया करते हो? दिखाई नहीं देते? सरकार रहते हैं, इसीलिए नहीं आता। फिर अब तो मुझे जवाब मिल रहा है। देखिए भगवान कहाँ ले जाते हैं। आशा की मुद्रा कठोर हो गई। उसने कहा, कौन तुम्हें जवाब देता है? सरकार ही तो कहते हैं तुझे निकाल दूँगा। अपना काम किए जाओ, कोई नहीं निकालेगा। अब तो तुम फुलके भी अच्छे बनाने लगे। सरकार हैं बड़े गुस्सेवर। दो चार दिन में उनका मिजाज ठीक किए देती हूँ। आपके साथ चलते हैं तो आपके बाप से लगते हैं। तुम बड़े मुंह फट हो। खबरदार, जबान संभाल कर बातें किया करो। किंतु अप्रसन्नता का ये झीना आवरण उसके मनोरहस्य को न छिपा सका। वो प्रकाश की भांति उसके अंदर से निकला पड़ता था। जुगल ने फिर उसी निर्भीकता से कहा, मेरा मुँह कोई बंद कर ले, यहाँ तो सभी कहते हैं। मेरा ब्याह कोई पचास साल की बुढ़िया से कर दे तो मैं घर छोड़कर भाग जाऊँ, या खुद जहर खा लूँ, या उसे जहर देकर मार डालूं। फांसी ही तो होगी। आशा उस कृत्रिम क्रोध को कायम न रख सके। जुगल ने उसकी हृदय वीणा के तारों पर मिजराब की ऐसी चोट मारी थी कि उसके बहुत जब्त करने पर भी मन की व्यथा बाहर निकल आई। उसने कहा, भाग्य भी तो कोई वस्तु है। ऐसा भाग्य जाए भाड़ में। तुम्हारा ब्याह किसी बुढ़िया से ही करूँगी, देख लेना। तो मैं भी जहर खा लूँगा, देख लीजिएगा। क्यों? बुढ़िया तुम्हें जवान स्त्री से ज़्यादा प्यार करेगी, ज़्यादा सेवा करेगी, तुम्हें सीधे रास्ते पर रखेगी। ये सब माँ का काम है। बीबी जिस काम के लिए है, उसी काम के लिए है। आखिर बीबी किस काम के लिए है? मोटर की आवाज़ आई। न जाने कैसे आशा के सिर का अंचल खिसक कर कंधे पर आ गया था। उसने जल्दी से अंचल सिर पर खींचकर कर लिया और ये कहती हुई अपने कमरे की ओर लपकी, लाला भोजन करके चले जाएँ, तब आना। अभी आप सुन रहे थे मुंशी प्रेमचंद के लिखे कथा संग्रह, मानसरोवर दो की कहानी, Naya Vivah, मेरी यानी समीर गोस्वामी की आवाज़ में।